हेलो और नमस्कार दोस्तों मैं हुस सागर राज और मिस्टर टिक्नोहालिक चनल पे आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है और आज इस वीडियो में हम चानोगे Redmi Note 5 Pro में audio based MIUI Pro Tom के features and bugs के बारे में जैसे कि मैं आपको पिछली वीडियो में बताया था कि कैसे हुझे आप इस राम को अपने Redmi Note 5 Pro में flash कर सकते हो अगर अभी तक अपने वीडियो नहीं देखिए तो चाहो यह जली से देख सकते हो तो सबसे पहले हम यहाँ पर इसकी features की बात करेंगे इस राम की तो यहाँ पर आपको dual 4G वोल्टी का option मिल जाता है जो कि सच मुझ यह काम करता है कोई भी fake नहीं और सच में यह काम करता है option में भी इसके settings में भी और देख सकते हो dual वोल्टी यहाँ पर enable आपको देखता है बटन और आप दोनों ही से internet यूज कर सकते हो कोई भी navigation बटन आपको यहाँ पर नहीं मिलता है देख सकते हो यहाँ पर जो भी हम काम कर रहे होंगे वो gestures के help से काम कर रहे होंगे और इसकी settings में आपको देख जाएगी full screen display और जिसका मतलब है यह आप full screen जेसे use कर सकते हो यहाँ पर settings में जाके इसे enable कर सकते हो यह फिर आप चाहो तो navigation बटन भी on कर सकते हो इसके लिए तो इस वीडियो पे एक like तो बनता है boss और अगली features मिल जाती है यह रहा camera app का application और camera app को open करते ही आपको जाना होगा अपने video के section पे देख सकते हो portrait mode वेकरा तो काफी अच्छे से काम करता है और लेकिन आपको यहाँ पर एक special चीज़ दिखाता हूं जो कि इस camera में आपको मिल जाता है और इस camera में जाने के लिए आपको video की settings पे जाना होता ह यानि कि आप 4K video record कर सकते हो इस ROM में UHD Ultra High Definition आप 4K video quality में record कर सकते हो video इसके लिए भी तो एक like बनता है boss और साथ ही इसमें आपको portrait mode का feature भी जो है काफी बढ़िया वाला दिया गया है जिसमें आपको मिल जाता है depth effect depth effect में आपका ये काम करता है बड़ा अच्छा काम करता है और ये आपके photo को और भी काफी अच्छा portrait mode look देता है तो ये भी काफी अच्छी interesting features है जो कि कमाल हो गया इस ROM में अब अगरी बात की जाए तो यहां पे double tap और double wake का तो features मिली जाता है सभी में और इसमें भी आपको म animations भी नजर आते हैं इसको on करते time जो कि ये काफी अच्छा animation है और इसके लिए भी तो एक like बनता है बहुत इस वीडियो पे तो ये भी जो है एक like इसके लिए दिया करो और ये काफी अच्छा मुझे लगा animation और साथ ही आपको मिल जाते हैं settings पे ले चलते हैं तो settings में देख सकते हो यहां यहां पर मैं आपको settings से एक बाप युगरू करा देता हूं देख सकते हो यहां पर and home screen and sort थर सब्सक्राइब कर आप जाओगे तो यहां पर आप application को hide कर सकते हो जो कि यह काफी अच्छा तो बिख और लॉक तो करते ही हो, डबल टैप करके आप एप्लिकेशन भी ओपन कर सकतो, यहाँ पे सारे फीचर्स आपको मिल जाएंगे, और प्राइवेस्टी पे चलते हैं, यहाँ पे आपको मिल जाता है पिक्चर इन्पिक्चर मोड का उप्चन, पता नहीं यह पिक्चर यहां पर चैन्ज किये गए हैं आपको सेकंड स्पेस को लेके एंड फेस डेटा तो यहां पर काफी अच्छा काम करता है आपके फोन को अनलॉक कर देता है रात के अंधेरे में भी मैंने इसे देखा तो ब्राइटनेस काफी परहा लो और उसके बाद जो आपका फेस के जोग फोन को अनलॉक करने के लिए अप एक्सन को अनलॉक करने के लिए लेकिन आप फिंगर्प्रिंट के जरीए पेमेंट भी कर सकते हो नहीं भाई नहीं कर सकते हो यहां पर आप्शन तो नजर आता है कुछ ऐसा ही लेकिन वो क्या है कैसा है और कैसे यूज होता है कुछ यहाँ पर इसका पता नहीं लगा, मैंने सारा रिसर्च कर लिया, इसके भी चलिए कुछ जो यहाँ भी समझ नहीं आ है, और मैंने इस fingerprint पर जाने के बाद, आप देखोगे कि यहाँ पर, आपको लाश्ट पर दिख जाता है, fingerprint payments, यहाँ पर जाने के बाद, कुछ भी जो समझ नहीं आता है, तो एक चोटी सी bugs इसे मान सकते हो, अब अगली फिच, जो है, खदरनाक वाली bugs, जो है, वो मैं आपको बताने वालो, fingerprint के जरीए तो आपने फोन को unlock किया ही है, और बहुत सारे चीज़ें unlock करा ही है, लेकिन, fingerprint के जरीए आप अपने device को restart कर सकते हो, जो देखोगे, तो यहाँ पर आप देख सकते हो, मैंने fingerprint के जरीए अपने phone को unlock करने की कोसिस करी, कोसिस करी और कोसिस करी और कोसिस करते करते यह जो phone, देख सकते हो, क्या हो गया है, रिस्टार्ट हो गया है, रिबूट हो गया है, मैंने रिबूट तो कर रहा नहीं था, तो यह एक जादोई चमतकार है यहाँ पे, और यह एक चमतकार जो है इस फोन में, इस रॉम में हो रहा है, यानि कि यह बहुत बड़ी बग्स है, जब आप अपने फिंगरप्रिंट का यूज करते हो, फोन को अनलोग करने के लिए, तो यह बारे बार आपके डिवाइस को रिस्टार्ट कर देता है, रिबूट कर देता है, तो यह लगता है कुछ यहाँ पे लफरा हो गया है, और अब अगली जो बग्स है, वो है, वो भी एक माइनर या फिर मेजर कह सकते हो अपने लिए, और यहाँ पर कॉल के दोरान आपको वोल्टी वीडियो कॉल तो मिलता है, वीडियो कॉल होती है, लेकिन वीडियो कॉल सपोर्टेड है, लेकिन ब्लैक स्क्रीन आपको वहाँ पर दीखता है, फेस नहीं दीखने को मिलेगा, जैसे कि मैं आपको यहाँ पर एंड वीडियो कॉल कर रहा हूँ और यह जो है ब्लैक ब्लैक दोनों ही पे ब्लैक ब्लैक के स्क्रीन देखने को मिलता है बस आपको यहाँ पे खुद का फोटो जो है तो यह जो है एक माइनर यह मेजर बगस आप अपने हिसाब से इसका कुछ लगा सकते हो इसाब किताब तो लिंक मिल जाएगी वीडियो के नीचे देके डिस्क्रिप्स न बॉक्स पे आप वहाँ जाकर जो इस वीडियो को चेक आउट करके अपने फोन में इस रॉम को फ्लैस कर सकते हो तो उमीदे कि आपको अगर यह वीडियो पसंद आती है तो प्लिशी वीडियो पे लाइक शे करते रों मुस्कुराते रों बने रों मिश्टिक नॉहॉलिक चैनल के साथ और कहते रहो भानत माता की जैए